बीमार पत्नी से हफ़्ते में एक बार मिल सकेंगे मनीष सिसोदिया, रॉस एवेन्यू कोर्ट ने दी इजाज़त। जी हाँ, आपको बताया चले कि मनीष सिसोदिया को रोज एवेन्यू कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। दिल्ली की रॉस एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को कस्टडी पैरोल में सप्ताह में एक बार अपनी बीमार पत्नी से मिलने की इजाज़त दी है। बैठक के दौरान डॉक्टर भी उनसे मिलेंगे। यह व्यवस्था अगले आदेश तक जारी रहेगी। इससे पहले आपको बता दें कि रॉस एवेन्यू कोर्ट ने उनकी न्यायिक हिरासत को बाईस फरवरी तक के लिए भी बढ़ा दिया है।
हम अपना परिवार पालते हैं। परिवार में चाहे कोई आदमी कितना भी गरीब क्यों ना हो, गरीब से गरीब आदमी क्यों ना हो, सबसे पहले वो क्या करता है? अपने बच्चों की अच्छी परवरिश करना चाहता है। अपने को रोटी ना मिले ना मिले, बच्चों को पूरी रोटी मिलनी चाहिए, बच्चों को दूध मिलना चाहिए, बच्चों को फल मिलने चाहिए, बच्चों को ठीक से सब्जी मिलनी चाहिए, बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए। गरीब से गरीब आदमी भी सोचता है, एक टाइम की रोटी कम खा लूँगा, मेरे बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, है कि नहीं है? सबसे पहले आदमी अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देना चाहता है। वही हमने अपने दिल्ली सरकार में अपनाया है कि दो सड़क कम बना देंगे, पहले अपने सारे दिल्ली के बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा का इंतजाम करेंगे। अपने दो करोड़ लोगों को मैं एक परिवार मानता हूं। एक परिवार में जैसे सबसे पहले हम अपने बच्चों की अच्छी शिक्षा का इंतजाम करते हैं, हम ये सोचते हैं भाई मेरे को तो जिंदगी में कुछ मिला नहीं मिला, भगवान ने दिया नहीं दिया, मेरे बच्चे बड़े होके अच्छे बन जाएं, इन बच्चों को अच्छा भविष्य मिल जाए। ऐसे ही मैं भी सोचता हूं कि दिल्ली के दो करोड़ मेरे जो लोग हैं, मेरे भाई बहन हैं, मेरे परिवार के लोग हैं, इनके बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा, इनको अच्छा भविष्य मिलना चाहिए। दूसरी चीज आदमी सोचता है, घर में कोई बीमार हो जाए, मां बीमार हो जाए, पिताजी बीमार हो जाए, बच्चे बीमार हो जाए, बीवी बीमार हो जाए, उसको अच्छा इलाज मिलना चाहिए। अगर कोई बीमार हो जाए, आदमी अच्छे से अच्छे अस्पताल में ले जाने की कोशिश करता है, अच्छे से अच्छा इलाज कराने की कोशिश करता है, चाहे जमीन बेचनी पड़ जाए, चाहे घर के गहने बेचने पड़ जाए, चाहे कर्ज लेना पड़े, आदमी अच्छे से अच्छा इलाज कर। दूसरी हर आदमी की, हर परिवार की प्रायोरिटी होती है। वही मैंने भी सोचा कि एक तो अच्छी शिक्षा का इंतजाम करना है, और पूरी दिल्ली के अंदर कोई बीमार हो जाए, पैसे की कमी की वजह से उसके इलाज में किसी किस्म की कमी नहीं आनी चाहिए।